नमस्कार, मैं हूँ सोनू और आप देख रहे हैं Media Darshan. इस वक्त बड़ी खबर जदयू से आ रही है, जहाँ जनता दल यूनाइटेड के पार्टी में बहुत बड़ी टूट होने जा रही है और जनता दल की मुसीबतें बढ़ती जा रही है। जदयू में पहले से विवाद पर विवाद और पार्टी में फूट की स्थिति बनी हुई है और यह तय माना जा रहा है कि पार्टी का विलय लगभग तय है। आपको बता दूँ कि इस पार्टी के लगभग 30 से 35 नेता पार्टी से मोह भंग कर उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं। इसमें कई बड़ा चेहरा से लेकर कुछ प्रखंड और जिला स्तर के नेता भी शामिल हैं। इधर भाजपा भी जदयू के हर चाल को तोड़ने पर पड़ी हुई है और जैसे जैसे लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव नजदीक आ रहा है, भाजपा जदयू को कमजोर करने पर पड़ी है। और इधर जदयू से बागी हुए उपेंद्र कुशवाहा ने पार्टी बनाई है, तब से जदयू को डैमेज करने पर पड़े हुए हैं, जो जदयू के लिए अच्छी संकेत नहीं है। उपेंद्र कुशवाहा जदयू के लिए मुसीबत बन गए हैं और इधर जदयू के जो नेता हैं अपनी पार्टी को बैकफुट पर जाते देख पार्टी से इस्तीफा दे रहे हैं और उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी में शामिल हो रहे हैं। और आने वाले 2024 और 2025 के चुनाव में इसका नुकसान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भुगतना पड़ेगा। आपको बता दें कि जदयू के ऊपर के जो नेता हैं, सांसद और विधायक हैं, वह इस इंतजार में हैं कि कब हमको मौका मिले और ऐसी अनुकूल स्थिति आ जाए कि हम जनता दल यूनाइटेड को छोड़कर किसी पार्टी में शामिल हो जाएँ। और आपको बता दूँ कि जनता दल यूनाइटेड के पूर्व सांसद मीना देवी जो हैं, वह अपनी पार्टी को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो रही हैं और यह जनता दल के लिए बड़ा झटका कहा जा सकता है। और जदयू के जो बड़े नेता हैं, उनको यह लग रहा है कि महागठबंधन में उन लोगों के टिकट अब नहीं मिलेगा और इन लोगों का अपना भविष्य इस पार्टी में सुरक्षित नहीं लग रहा है। इसी कारण यह पार्टी को लोग छोड़कर जाना चाह रहे हैं और यही कारण है कि भारतीय जनता पार्टी और उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी में लोग शामिल होना चाह रहे हैं। और ऐसे में सवाल यह है कि बिहार के तीसरे नंबर की पार्टी जनता दल जो है, अब वह धीरे धीरे बैकफुट पर जा रही है और जनता दल यूनाइटेड का संगठन कमजोर हो रहा है। यह जनता दल के लिए और मुख्यमंत्री के लिए अच्छा संकेत नहीं है। जैसे ही कोई और जानकारी मिलता है तो मैं बताने का प्रयास करूँगा। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। धन्यवाद।